हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी को एक बार फिर आपके अपने यूट्यूब चैनल पे। आज हम लोग इस वीडियो में सीजीएल 2023 tier 1 के जो कि 18 July 2023 फ़र्स्ट शिफ्ट का पेपर है, उसके मैथ के पेपर को हम लोग सॉल्व करेंगे। टोटल 25 के 25 क्वेश्चन को आज हम लोग इस वीडियो में सॉल्व करेंगे और जानेंगे कि एग्जाम में कैसे इस 25 के 25 क्वेश्चन को सॉल्व करने चाहिए। कम से कम समय में सॉल्व करने के तरीके को हम लोग आज डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। तो ये वीडियो काफ़ी ही इंपॉर्टेंट है। अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी करते हैं जिस उसमें अगर मैथ पूछा जा रहा है एसएससी के बेस पे, तो आपके लिए काफ़ी ही इंपॉर्टेंट रहने वाला है यह वीडियो। तो अगर आप इस चैनल पे नए हैं, चैनल को अवश्य ही सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि आने वाले जितने भी शिफ्ट हुए हैं सीजीएल का, सभी शिफ्ट का सॉल्यूशन हम इस चैनल पे करवाने वाले हैं। इससे पहले हम 18 जुलाई से पहले जितने भी शिफ्ट हो चुके हैं सभी का सॉल्यूशन शिफ्ट वाइज हमने करवा करके इस चैनल पे अपलोड कर दिया है। अगर आपने अभी तक नहीं देखा है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी अवेलेबल है, या फिर चाहे तो आप चैनल के प्लेलिस्ट में भी जाकर के आप वहां से भी चाहे तो देख सकते हैं। चलिए हम लोग वीडियो को शुरू करते हैं, पहले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। देखिए पहला क्वेश्चन हमारा है ट्रिगोनोमेट्री का। काफी शानदार सवाल। देखिए tan A by two is equal to x है, तो एक्स का मान ज्ञात करना है। मतलब टेन ए बाई टू का अगर आपको फार्मूला पता है इस फॉर्म में, कॉस के फॉर्म में, तो आपको इसको सेकेंडों में डायरेक्टली ही निकाल सकते हैं। मतलब डायरेक्टली ये फार्मूला बेस्ड है, ठीक है। तो फार्मूला के हिसाब से अनेक ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है। अगर आपको फार्मूला याद नहीं है तो आपको यहाँ पर वैल्यू पुट करके भी आप सॉल्व इसको कर सकते हैं। देखिए पहले चलते हैं हम लोग वैल्यू पुट करते हैं। सबसे पहले क्या कीजिए, आप ए का वैल्यू कुछ मान लीजिए। देखिए ए का वैल्यू आप मान लेते हैं 90। अगर ए का वैल्यू 90 मानते हैं तो एक्स का वैल्यू कितना आ जाएगा, मतलब टेन फोर्टी फाइव होगा। टेन फोर्टी फाइव का वैल्यू होता है वन। अब पुट कीजिए इस समय चारों ऑप्शन में से किसका किसका वन आ रहा है। देखिए पहले ऑप्शन में पुट कीजिएगा तो वन माइनस कॉस नाइन्टी की वैल्यू कितना होता है जीरो, मतलब वन माइनस जीरो बटे वन प्लस जीरो, मतलब वन, ये तो सेटिस्फाई कर रहा है। ऑप्शन नंबर टू को भी देखेंगे तो वन प्लस जीरो होगा और वन माइनस जीरो, ये भी सेटिस्फाई कर रहा है। अगर नाइन्टी पुट करते हैं तो ये ये सेटिस्फाई कर रहा है। थर्ड ऑप्शन देखेंगे तो क्या जाएगा जीरो माइनस वन, तो ये तो सेटिस्फाई करेगा नहीं, ये तो चला गया। फिर देखेंगे वन माइनस जीरो और one plus zero, sorry one minus one, तो ये तो होगा जीरो आपका, तो यानी कि दो ऑप्शन आपको 90 पुट करने से एलिमिनेट हो जाता है, ठीक है। आपको लाना था एक्स का वैल्यू वन, तो आप देखिए इस दो ऑप्शन में से एक ऑप्शन करेक्ट होगा। इसके लिए क्या करना है, फिर एक बार एंगल ए को वैल्यू कुछ ले लीजिए, सिक्सटी मान ले लीजिए। ए का सिक्सटी मतलब टेन सिक्सटी बटे टू मतलब टेन थर्टी का वैल्यू निकालना है। टेन थर्टी का वैल्यू कितना होता है वन बट्टे रूट अंडर थ्री। अब पुट कर लीजिए दोनों में से एक आपको सेटिस्फाई कर देगा, यानी एक्स का वैल्यू, ए का वैल्यू सिक्सटी पुट करेंगे तो इसका ऑप्शन नंबर ए का आंसर क्या आ जाएगा, one by root under three आपका। इस तरह से आप इसको कम से कम समय में सॉल्व कर सकते थे। या तो आपको फार्मूला याद है तो डायरेक्ट मार देते हैं, या फिर नहीं फार्मूला याद है तो भी आप इससे ऑप्शन को एलिमिनेट करके या फिर आंसर वैल्यू पुट करके आप इसको आंसर निकाल सकते थे। क्वेश्चन नंबर दो में देखेंगे, बीस लोगों की एक टीम को, टीम का औसत भार दिया हुआ है 59.8 केजी, ठीक। आगे पता चला कि एक भार को गलती से 77 की बजाय सड़सठ पढ़ लिया गया है, तो सही औसत भार क्या होगा। देखिए 20 लोगों को औसत भार निकाला है, जिसका औसत भार दे दिया है आपको 59.8 है, ठीक है। लेकिन क्या कहा गया है, एक नंबर था 77, 77 के जगह पे अड़सठ ले लिया गया है, मतलब अड़सठ को हटा के हम अगर 77 रख दें तो क्या हो जाएगा, टोटल भार हम लोग पहले कितना कम कर लिए हैं, कम काउंट कितना किए हैं, तो 9 जो केजी का है भार हम लोगों ने कम काउंट किए हैं, जिस कारण से इसका जो एवरेज वेट कितना है 59.8 है। अगर 9 किलो कम किए हैं तो 9 किलो इसमें ऐड करना पड़ेगा, तो 9 किलो का औसत भार कितना हो जाएगा, 20 लोगों में इसको डिवाइड कर देंगे तो 20 हो जाएगा। तो इसको हम लोग डिवाइड करेंगे कितना हो जाएगा, 5 से मल्टीप्लाई कीजिए 45, मतलब जीरो पॉइंट आपका फोर फाइव औसत भार में बढ़ जाएगा। मतलब पहले अगर 59.8 था, गलती से हम भार एक का कम ले लिए तो भार कम ले लिए हैं, तो अब क्या होगा, अगर सही भार ऐड करेंगे तो क्या होगा, औसत भार बढ़ेगा, औसत भार बढ़ेगा तो क्या होगा, 59.8 में कितना बढ़ जाएगा, 0.45, बढ़ा कितना और उसको औसत निकालेंगे, ठीक है, दोनों को आप जोड़ दीजिएगा कितना हो जाएगा, 60.25, यानी ऑप्शन नंबर 4 आपका करेक्ट होगा। चलिए क्वेश्चन नंबर देखिए, थर्ड क्वेश्चन है ट्रिगोनोमेट्री का। त्रिकोणमितीय सूत्रों का उपयोग कर करके x sorry sine x minus y by sine x plus y into tan x plus tan y but tan x minus tan y का मान त्रिकोणमितीय सूत्रों का उपयोग करके बताना है। तो आपके इसके बातों पे नहीं जाना है, इसका आपका आंसर लाना है। ट्रिगोनोमेट्री का फार्मूला बिना यूज किए हुए भी इसको आसानी से आप इसका आंसर निकाल सकते हैं, ठीक है। तो ट्रिगोनोमेट्री फार्मूला लगा के भी इसको सॉल्व कर सकते हैं, लेकिन क्या है उसमें आपको ज़्यादा टाइम लग जाएगा, आपको अपना टाइम वेस्ट नहीं करना है। देखिए आप एंगल का एक्स और वाई का वैल्यू कुछ आप पुट कर लीजिए अपने मन से। ऐसा वैल्यू देखिए, अगर हम एक्स एक, एक ध्यान रखिएगा, एक्स और वाई का वैल्यू इक्वल नहीं पुट करेंगे तो क्या होगा, जैसे इक्वल पुट करेंगे तो ये अनडिफाइन आपका हो जाएगा, ठीक है। और एक्स और वाई का वैल्यू जीरो जीरो भी नहीं पुट करेंगे, जीरो पुट करेंगे तो ये भी आपका जीरो जीरो आ जाएगा, तो वो भी सही नहीं। देखिए एक्स का वैल्यू आप ऐसे पुट कर लीजिए सिक्सटी और वाई का वैल्यू आप पुट कर लीजिए यहाँ से थर्टी। देखिए सिक्सटी थर्टी पुट कीजिए, देखिए ये तो आपका हो जाएगा सिक्सटी प्लस थर्टी नाइन्टी, मतलब ये हो जाएगा वन और ये हो जाएगा sine thirty. Sine thirty value कितना होता है वन बट्टे टू, ठीक, इंटू टेन, टेन सिक्सटी की वैल्यू कितना होता है root under three plus tan thirty की वैल्यू कितना होता है वन बट्टे root under three divided by tan x thirty मतलब root under three minus one बट्टे रूट अंडर थ्री। बस इसको सॉल्व कीजिए, देखिए वन बट्टे टू इंटू ये कितना हो जाएगा थ्री रूट अंडर थ्री three plus one four हो जाएगा ऊपर में बट्टे रूट अंडर थ्री, ये कितना हो जाएगा टू ऊपर में चल जाएगा रूट अंडर थ्री। देखिए ये से ये कैंसिल, आपका चार से चार कैंसिल हो जाएगा, मतलब करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर थर्ड यानी वन आपका आंसर आएगा। अगर आप चाहे फार्मूला से पुट कर सॉल्व करना तो फार्मूला से सॉल्व कीजिएगा। देखिए टेन एक्स और टेन वाई को आप सिंप्लीफाई कीजिए, टेन एक्स को लिखिए साइन एक्स बट्टे कॉस एक्स और टेन वाई को भी लिखिए साइन एक्स साइन वाई बट्टे कॉस वाई। इस तरह सॉल्व कीजिएगा tan x sine x minus y का फार्मूला पे आ जाएगा और साइन एक्स प्लस वाई का फार्मूला पे कट उठ के आपका आंसर वन आ जाएगा। तो लेकिन आपको फार्मूला पे सॉल्व बिल्कुल भी नहीं करना है एग्जाम में। देखिए क्वेश्चन नंबर चार में तीस पुरुष एक काम को बारह दिन में पूरा कर सकते हैं, ठीक। देखिए तीस पुरुष जो है मतलब काम टोटल हो गया इतना, तीस पुरुष किसी काम को बारह दिन में कर सकते हैं। अब क्या है छह दिन के बाद, छह दिन के बाद क्या है चौबीस पुरुष उसके साथ जुड़ जाते हैं। देखिए मतलब छह पुरुष छह दिन तक क्या हुआ तीस पुरुष काम को करते हैं, उसके बाद क्या होता है कि चौबीस पुरुष और आ जाते हैं, मतलब पहले था तीस पुरुष, अब कितना हो जाएगा चौवन पुरुष हो जाते हैं। तो क्या है शेष काम को अब कितने दिन में करेगा, मान लेते हैं शेष काम को यह एक्स दिन में पूरा करेगा, तो वही एक्स का वैल्यू आपको निकालना है। देखिए तीस इंटू बारह ये आ जाएगा सर माइनस में तीस इंटू छः कितना हो जाएगा तीस इंटू देखिए तीस यहाँ पर कितना है बारह, यहाँ पर तीस कितना है छह, मतलब तीस इंटू छह बचेगा माइनस करने के बाद, मतलब एक सौ अस्सी हो जाएगा आपका, एक सौ अस्सी और चौवन आके इधर में आ जाएगा डिवाइड, एक्स का वैल्यू आपका यहाँ से आ जाएगा। देखिए आप काटिए, नौ से काटिए बीस नमा और ये कितना होगा नौ छह चौवन, फिर दो से कट रहा है मतलब दो से काटिएगा दस बट्टे तीन, मतलब तीन पूर्णांक एक बट्टे तीन दिन आपका सही आंसर होगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर पांच को देखेंगे। दस सेंटीमीटर और पांच सेंटीमीटर त्रिज्या के दो वृत्त एक दूसरे को बिंदु ए पर बाय स्पर्श करती है। देखिए ये इस तरह से दिया गया है, ए पे क्या है, ये दोनों एक दूसरे को बाय स्पर्श करती है। ठीक है, पी क्यू जो है क्रमशः ओ वन और ओ टू केंद्र वाले, देखिए एक का सेंटर है ओ वन और एक का सेंटर है ओ टू। पी क्यू क्या है, ओ वन और ओ टू दो वृत्तों की सीधी उभयनिष्ठ रेखा है। देखिए सीधी उभयनिष्ठ स्पर्श रेखा है, तो पी क्यू की लंबाई आपको ज्ञात करना है। तो क्या होता है उभयनिष्ठ स्पर्श रेखाओं की लंबाई, जो कि सीधी स्पर्श रेखा की लंबाई क्या होगी, तो दोनों के सेंटर के बीच का डिस्टेंस। ठीक है, मतलब सेंटर के अगर बीच का डिस्टेंस अगर सी वन है तो सी वन का स्क्वायर माइनस दोनों के रेडियस के बीच के डिफरेंस का स्क्वायर। ठीक, दोनों के रेडियस के बीच के डिफरेंस का स्क्वायर, यही क्या हो जाएगा, सीधी उभयनिष्ठ रेखाओं के बीच की लंबाई। ठीक है, देखिए दोनों के सेंटर के बीच की डिस्टेंस कितना हो जाएगा, तो दोनों का जो रेडियस है वही सेंटर का बीच के डिस्टेंस हो जाएगा, तो कितना होगा दस प्लस पाँच पंद्रह, तो पंद्रह का स्क्वायर दो सौ पच्चीस माइनस रूट में दोनों के बीच के डिफरेंस मतलब पाँच, पाँच का स्क्वायर मतलब पच्चीस, दो सौ पच्चीस माइनस पच्चीस कितना हो जाएगा, रूट अंडर दो सौ। तो इसमें से क्या होगा, चार, इसको से आप क्या है एक सौ माइनस हो जाएगा, एक सौ इंटू दो सौ, एक सौ इंटू टू लिख सकते हैं इसको, एक सौ रूट से बाहर आ जाएगा, मतलब दस रूट अंडर टू आपका आंसर हो जाएगा, मतलब ऑप्शन नंबर फोर आपका करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स को देखेंगे। छह में है, एक पुलिसकर्मी को 400 की मीटर की दूरी पर एक चोर दिखता है। जब पुलिसकर्मी पीछा करने लगता है तो चोर भी भागने लगता है। यदि चोर की चाल बत्तीस किलोमीटर पर आवर की स्पीड है, किलोमीटर पर आवर की स्पीड है, और पुलिसकर्मी की चाल 40 किलोमीटर पर आवर की स्पीड है, तो पुलिसकर्मी द्वारा पकड़े जाने से पहले तक चोर कितने दूर भाग चुका हुआ। देखिए अगर चोर यहाँ पे था तो 400 मीटर के, सॉरी पुलिसकर्मी यहाँ पे था तो चोर क्या है, चोर आपको 400 किलोमीटर की दूरी पे था। उस समय क्या है कि जब चोर अगर पीछा करता है, सॉरी पुलिसकर्मी जब पीछा करता है, चोर भी क्या होता है यहाँ से भागने लगता है। दोनों के बीच का जो डिस्टेंस है कितना है 400 मीटर का, दोनों के बीच का जो स्पीड कितना होगा, इक्विवेलेंट स्पीड, दोनों के बीच का डिफरेंस मतलब 8 किलोमीटर पर आवर, इसको मीटर पर सेकंड में आप कन्वर्ट कर लेंगे तो कितना हो जाएगा आपको, ये हो जाएगा आठ पाँच चालीस मतलब अस्सी, ठीक है दस मतलब एक सौ अस्सी सेकंड लगेगा, मतलब एक सौ अस्सी सेकंड के बाद क्या हो जाएगा, चोर पकड़ा जाएगा। हमसे क्या पूछा है कि जब चोर पकड़ा गया उस समय तक वह यहाँ से यहाँ तक जाने कितना दूरी तय कर चुका होगा। तो देखिए एक सौ अस्सी सेकंड में जो है कितना दूरी तय किया होगा पुलिस ये चोर, तो चोर का स्पीड दिया है बत्तीस किलोमीटर पर आवर। इसी को आप सॉल्व करिए, देखिए बत्तीस इसको छत्तीस सौ से डिवाइड कीजिए, आवर में आपका कन्वर्ट हो जाएगा, तो आपका ये हो जाएगा कितना बीस, मतलब बत्तीस बत्तीस बीस मतलब वन पॉइंट सिक्स किलोमीटर तक क्या होगा चोर भाग चुका होगा। इसको मीटर में कन्वर्ट करेंगे कितना हो जाएगा सोलह सौ मीटर। आपका ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर सेवन को देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन सी संख्या इसको पूर्णतः विभाजित करेगी। देखिए चार का पावर बारह है, चार का पावर तेरह है, चार का पावर चौदह है, चार का पावर पंद्रह है, यह किस संख्या से पूर्णतः विभाजित है? तो सबसे पहले क्या करेंगे, चार के पावर बारह को कॉमन लेंगे, ब्रैकेट में कितना बचेगा वन प्लस चार का पावर वन मतलब चार, फिर क्या बचेगा चार पावर दो मतलब सोलह, फिर चार पावर कितना बचेगा तीन मतलब चौंसठ। तो देखिए चौंसठ प्लस सोलह कितना हो जाएगा अस्सी, पाँच पचासी, मतलब चार का पावर बारह इंटू पचासी, मतलब किससे विभाजित है? तो ऑप्शन नंबर ए मतलब सत्रह से यह क्या हो जाएगा नंबर पूर्णतः विभाजित हो सकता है। ये पाँच से भी विभाजित हो सकता था, मतलब आपको ऑप्शन ए में सिर्फ सत्रह दिया हुआ है, पाँच नहीं दिया है, मतलब ऑप्शन नंबर एक करेक्ट होगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर आठ को देखेंगे। मान लीजिए कि ए बी सी एक ट्रायंगल पी क्यू आर की क्रमशः पी क्यू, क्यू आर और पी आर की भुजाओं का मध्य बिंदु है। यदि पी क्यू आर का क्षेत्रफल बत्तीस दिया हुआ है तो ट्रायंगल ए बी सी का क्षेत्रफल क्या होगा? देखिए एक ट्रायंगल है जो कि है पी क्यू आर, ठीक है, पी क्यू का जो मध्य बिंदु है ए है, ठीक, उसके बाद क्या है क्यू आर का जो मध्य बिंदु है वह बी है और पी आर का जो मध्य बिंदु है सी है। ए बी सी से जो ट्रायंगल बनता है, ठीक, उसका क्षेत्रफल कितना होगा आपसे ये निकालना के लिए बोला गया है। देखिए जब कभी भी क्या होगा, ये तीनों बिंदु इस ट्रायंगल का मध्य बिंदु है। देखिए ये, ये पार्ट, ये पार्ट और तीन को देखिए यहाँ पर चार ट्रायंगल बन रहा है और चारों का क्या होगा एरिया इक्वल होगा। ठीक है, जब कभी भी चारों का एरिया इक्वल होगा मतलब आप इसका जो एरिया निकालने के लिए बोला गया है, मतलब पूरे का जो एरिया है उसका यह क्या है वन फोर्थ होगा। पूरे का एरिया है आपका बत्तीस, तो यह कितना हो जाएगा उसका वन फोर्थ मतलब आठ सेंटीमीटर स्क्वायर होगा, मतलब ऑप्शन नंबर एक में दिया हुआ है, जो कि आप एक सेकंड में इसको आप सॉल्व कर सकते थे। चलिए क्वेश्चन नंबर नौ को देखते हैं। X square minus Y square और एक्स माइनस वाई का तृतीय अनुपात ज्ञात करना है। देखिए अगर ए और बी दिया हुआ है, इसका कहीं तृतीय अनुपात निकालने के लिए तो क्या हुआ तृतीय अनुपात, सेकंड नंबर का स्क्वायर बटे फर्स्ट नंबर, मतलब एक्स माइनस वाई का होल स्क्वायर मतलब x minus y into x minus y लिख सकते हैं, डिवाइडेड बाय देखिए एक्स माइनस फर्स्ट नंबर यही है, इसको भी लिख सकते हैं हम लोग ऐसे x plus y into x minus y. देखिए x minus y x minus y cancel हो जाएगा, आपका बचेगा क्या एक्स माइनस वाई बटे x plus y, option number two आपका करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर दस में दिया गया है दस हजार मूल्य की वस्तुएं खरीदने पर एक दुकानदार अपने ग्राहक को पाँच सौ रुपये की फ्लैट छूट प्रदान करता है। ठीक है, इसके अलावा क्रेडिट कार्ड का उपयोग करके खरीदारी करने पर सात प्रतिशत की अतिरिक्त छूट देता है। यदि कोई ग्राहक क्रेडिट कार्ड का उपयोग कर दस हजार का सामान खरीदता है तो उसे कितना भुगतान करना होगा? तो देखिए पहले दस हजार का सामान है, ठीक है, तो इस पे तो एक फ्लैट छूट पाँच सौ का देना ही देना है, तो कितना इसको पे करना पड़ेगा, पंचानवे सौ रुपया क्या होगा उसको पे करना है। लेकिन क्या है अगर इस पे क्रेडिट कार्ड का उपयोग करता है तो इस पे सात परसेंट का एक और अतिरिक्त छूट मिलेगा, मतलब देखिए पंचानवे इंटू सात कर लीजिए तो पैंतीस नौ सौ तिरसठ नौ सात कितना हो जाएगा आपका ये तिरसठ तिरसठ और तीन, तिरसठ कितना हो जाएगा छियासठ, मतलब पाँच सौ तो ये छूट मिला और ये क्या हो जाएगा पंचानवे में से पंचानवे सौ में से छः सौ पैंसठ रुपया और छूट मिलेगा। तो आप इसको आप कर लेंगे माइनस, तो देखिए छः सौ माइनस करेंगे पंचानवे सौ में से तो कितना जाएगा आपका eighty nine hundred, eighty nine hundred में से भी सिक्सटी फाइव माइनस करेंगे तो eighty eight hundred thirty five आपका करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, ऑप्शन नंबर एक इसका सही आंसर होगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर अब हम लोग ग्यारह को देखेंगे। क्वेश्चन नंबर ग्यारह में कहा गया है एक दुकानदार नीचे दी गई दो छूट संबंधी योजना, योजनाओं का पेशकश करता है। एक में दिया हुआ है दस परसेंट और पंद्रह प्रतिशत की दो क्रमिक छूट देना है। बी में दिया हुआ है पांच वस्तुओं की खरीद पर दो वस्तुएं मुफ्त पाए। किस योजना में छूट प्रतिशत अधिकतम है? ऑप्शन ए में दिया हुआ है और बी में अलग अलग योजनाएं दिया है। पूछा गया है कि दोनों में से किसमें अधिकतम छूट प्रतिशत होगा। देखिए फर्स्ट में क्या है कि दस प्रतिशत का क्रमिक छूट का मतलब दस प्लस पंद्रह माइनस दस इंटू पंद्रह बटे सौ, मतलब वन पॉइंट फाइव माइनस कर लेंगे, मतलब पच्चीस माइनस वन पॉइंट फाइव मतलब ट्वेंटी थ्री पॉइंट फाइव प्रतिशत योजना ए के तहत छूट मिलती है। देखिए बी में कहा गया है पांच वस्तुओं की खरीद पर दो मुफ्त ले जाएं, मतलब आपको सात वस्तुएं के सीपी पे दो आपको फ्री में मिल रहा है। ये डिस्काउंट परसेंटेज हो जाएगा, मतलब आपका हो जाएगा बीस, मतलब दो सौ बट्टे सात प्रतिशत। दो सौ बट्टे सात का मतलब क्या हो जाएगा, सात दूनी आपका हो जाएगा चौदह, हो जाएगा चौदह छः साठ, सात नमा तिरसठ, मतलब ट्वेंटी एट के आसपास आपका आएगा। ये ट्वेंटी एट पॉइंट समथिंग छूट दे रहा है। ऑप्शन ए में क्या है, सिर्फ तेईस प्रतिशत का छूट मिल रहा है। तो करेक्ट आंसर क्या होगा, ऑप्शन बी में क्या है, अधिकतम छूट दी जा रही है, ज़्यादा डिवाइड करने की कोई भी जरूरत आपको नहीं है। ठीक है, अगला सवाल को देखेंगे, सिंप्लीफिकेशन का है। देखिए तीन सौ छब्बीस प्लस दो सौ बाईस का होल स्क्वायर माइनस तीन सौ छब्बीस माइनस दो सौ का होल स्क्वायर इंटू तीन सौ छब्बीस इंटू दो सौ बाईस, मतलब इसको ये कहा गया है ए प्लस बी का होल स्क्वायर, ठीक, माइनस ए माइनस बी का whole square into A into B दिया हुआ है। जैसे ही देखिए ए एस प्लस बी का होल स्क्वायर माइनस करेंगे ए एस माइनस बी का होल स्क्वायर, तो आपका क्या हो जाएगा फोर ए बी आपका ऊपर में बचेगा और ए बी नीचे में होगा, ए बी से ए बी कैंसिल ही हो जाएगा। तो कोई भी नंबर क्यों ना हो आपका आंसर क्या हो जाएगा, चार आपका करेक्ट होगा। समझ गए, इसको भी आप बहुत आसानी से बहुत कम समय में सॉल्व कर सकते थे। क्वेश्चन नंबर थर्टीन को देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन सी संख्या चौबीस से विभाजित है। कोई भी नंबर अगर चौबीस से विभाजित होगा इसका मतलब क्या होगा, वो आठ से भी और तीन से, इस दोनों नंबर से विभाजित होगा। तो सबसे पहले हम लोग चेक करेंगे आठ से कौन कौन से नंबर विभाजित है। तो आठ से विभाजित होने के लिए क्या होगा, लास्ट के तीन डिजिट आठ से डिविजिबल होना चाहिए। देखिए ऑप्शन नंबर चार में देखेंगे छह सौ अड़सठ आठ से विभाजित है, आठ चौसठ, और बात लास्ट में क्या बच जाएगा दो, मतलब ये भी आठ से विभाजित नहीं है। ऑप्शन नंबर चार एलिमिनेट हो जाएगा। नौ सौ अड़सठ को देखेंगे तो कितना होता है, बारह आठे छियानवे आठ एकम एक, ये क्या है आठ से विभाजित है। अब हम चेक करते हैं तीन से विभाजित है, देखेंगे देखिए छः दो आठ, आठ नौ कितना हो जाएगा सत्रह, सत्रह छः तेईस और आठ इकतीस, मतलब यह नंबर तीन से विभाजित नहीं है, मतलब आठ से विभाजित है, तीन से विभाजित नहीं, मतलब चौबीस से विभाजित नहीं है। ऑप्शन नंबर दो देखेंगे, देखिए सात सौ साठ को आठ से विभाजित करें, करेंगे हम लोग तो कितना हो जाएगा, ये नौ आठ बहत्तर और आठ पाँच चालीस। देखिए आठ से विभाजित है, तीन से चेक कीजिए, देखिए छः तो तीन से विभाजित है, चार सात ग्यारह सात ग्यारह छः सत्रह, मतलब ये भी तीन से विभाजित नहीं, आठ से विभाजित है, तीन से विभाजित नहीं है, मतलब ये तीनों ऑप्शन आपका एलिमिनेट हो जाएगा। ऑप्शन नंबर एक आपका करेक्ट होगा। इस तरह से आप फास्टली चेक कर सकते हैं कौन सा नंबर चौबीस से विभाजित है। ऑप्शन देखिए क्वेश्चन नंबर चौदह में किन्हीं दो प्राकृतिक संख्याओं का अंतर का घन सत्रह सौ अट्ठाईस है, मतलब x minus Y दो मान लेते हैं प्राकृतिक संख्या के अंतर का घन अगर सत्रह सौ अट्ठाईस दिया हुआ है। अब कहा जबकि दी गई इन दोनों संख्याओं का गुणनफल एक सौ आठ है, x into Y का गुणनफल मतलब एक सौ आठ है, तो इन दोनों संख्याओं के घनों का अंतर मतलब x minus Y का धनात्मक अंतर आपको निकालना है। देखिए x minus Y का होल क्यूब मतलब इसका वैल्यू कितना, x minus Y वैल्यू कितना हो जाएगा बारह, मतलब बारह का क्यूब होल क्यूब क्या होता है सत्रह सौ अट्ठाईस होता है, और एक्स वाई दे दिया है इंटू दोनों करेंगे तो एक सौ आठ आता है। देखिए अगर हम एक्स का वैल्यू अगर अठारह इंटू छः करते हैं एक सौ आठ आता है, अठारह इंटू छः मतलब एक सौ आठ और दोनों का डिफरेंस बारह, मतलब एक्स का वैल्यू अठारह वाई का वैल्यू छः से भी आप निकाल सकते हैं, या फिर आप दोनों इस इक्वेशन को दोनों को सॉल्व करके भी निकाल सकते हैं। तो निकालना क्या है आपको x cube minus y cube, मतलब अठारह का क्यूब माइनस छः का क्यूब, मतलब अगर अठारह का क्यूब आपको याद है तो उसको उसको क्यूब कर करके छः का क्यूब से माइनस कर दिए, या फिर इसको थोड़ा सिंप्लीफाई कर लीजिए तो कितना हो जाएगा x minus y into x square plus x y plus y square, वहां से भी थोड़ा सॉल्व करके उससे भी आप निकाल सकते हैं, जो भी आपका बेटर लगे जिस मेथड से उस मेथड को सॉल्व करके इसका आंसर आप निकाल सकते हैं। क्वेश्चन नंबर पंद्रह में दिया गया है, दी गई दो प्राकृतिक संख्याओं का अंतर का घन, सॉरी क्वेश्चन रिपीट हो गया है। क्वेश्चन नंबर सोलह को देखेंगे, किसे है, दी गई बार ग्राफ एक दुकानदार द्वारा पांच वर्षों में बेची गई स्पोर्ट्स साइकिलों की संख्याओं को दर्शाया गया है। ये स्पोर्ट्स जो कि संख्या है स्पोर्ट्स साइकिल की, उसकी दो हज़ार अठारह में इतनी थी, दो हज़ार उन्नीस में इतनी थी, दो हज़ार बीस में इतनी थी, दो हज़ार इक्कीस में इतनी थी और दो हज़ार बाईस में दिया गया है। अब कहा गया वर्ष दो हज़ार इक्कीस में स्पोर्ट साइकिलों की बिक्री में पिछले साल की तुलना में कितने प्रतिशत की कमी आई है। अगर हम बात करते हैं दो हज़ार इक्कीस में, देखिए दो हज़ार इक्कीस को कंपेरिजन करना है दो हज़ार बीस से, पिछले साल की तुलना में पिछले साल दो सौ बिका था, अब कितना बिका एक सौ पैंतालीस, मतलब कितनी कमी आई है पचपन की कमी आई है। पूछा है कितने प्रतिशत की ये कमी है, तो कितना हो जाएगा पचपन बट्टे दो, पचपन बट्टे दो को क्या लिखेंगे हम ट्वेंटी सेवन पॉइंट फाइव, मतलब ट्वेंटी सेवन पॉइंट फाइव आपका करेक्ट आंसर होगा। आप लोग क्वेश्चन नंबर पंद्रह को, पंद्रह में क्या है, देखिए क्वेश्चन नंबर चौदह पहले देखिए, चौदह में क्या सेम क्वेश्चन है, चौदह का और पंद्रह देखिए क्वेश्चन सेम है, अंतर क्या है सिर्फ एक्स, इसमें दोनों क्या है घनों का क्यूब का अंतर बताना है, इसमें क्या है घनों का क्यूब का सम बताना है। देखिए योग बताना था, क्वेश्चन अलग नहीं था, सेम नहीं था, अलग थोड़ा सा अंतर दिया हुआ है, मतलब पीछे में निकालना था एक्स माइनस वाई का होल क्यूब, तो यहाँ पर निकालना है x cube plus y cube, बस इतना ही का अंतर है, दोनों का वैल्यू सेम दिया हुआ है। तो अब इस तरह से मतलब दोनों एक तरह से क्या है से, सेम ही आपका था, मतलब अठारह का क्यूब आपको याद था, दोनों को एक बार में उसका क्यूब का सम निकालना था, एक में क्या था, डिफरेंस निकालना था। देखिए इस तरह से भी एग्जाम में क्वेश्चन सीजीएल पूछता है, सेम सेम क्वेश्चन पूछ लेता है। देखिए क्वेश्चन नंबर सोलह हो गया आपका। क्वेश्चन नंबर सत्रह को देखेंगे, सांख्यिकी से भी है शानदार सवाल है। देखिएगा कि निम्नलिखित तालिका का अध्ययन करना है और नीचे दिए गए प्रश्नों का उत्तर देना है। देखिए ए, ए स्कूल का नाम दिया है, बी सी डी चार स्कूल दिया हुआ है, नामांकित विद्यार्थियों की कुल संख्या दिया हुआ है। अब क्या है, इन सभी छात्रों में से जीव विज्ञान का चुनने वाले छात्रों का प्रतिशत दिया गया है। उसमें पूछा दे दिया है नेक्स्ट कॉलम में कि छात्र में कौन सा छात्र है और छात्राओं का अनुपात में दिया गया है। देखिए अब कहा गया स्कूल ए और स्कूल डी को मिलाकर उनमें जीव विज्ञान का चयन करने वाले कुल छात्रों और कुल छात्राओं का अनुपात निकालना है। तो देखिए ए में और डी में, पहले देखिए ए में कुल कितना छात्र है, तो छात्र कितना है नौ सौ, उसमें से क्या तीस प्रतिशत क्या हुआ कि जीव विज्ञान को चयन किया, मतलब दो सौ सत्तर जो छात्र हैं स्टूडेंट है, दो जीव विज्ञान का चयन किया गया। इसमें लड़का कितना होगा देखिए, तो छात्र कितना है सात बट्टे पंद्रह छात्र हो गया, ठीक। और डी में भी देखिए इसी तरह से डी में कितना छात्र है, तो आठ टोटल छात्र है, उसमें से क्या अठारह प्रतिशत क्या है जीव विज्ञान को चयन किया है, मतलब आठ इंटू अठारह। इसमें छात्र कितना है, छात्र कितना है पांच बट्टे बारह, ठीक है। डिवाइड किससे करना है, छात्राओं के संख्या से, तो वही सेम होगा दो सौ सत्तर डिवाइड करना है किससे, तो ये हो जाएगा यहाँ पर हो जाएगा आठ बट्टे पंद्रह से, फिर प्लस आठ इंटू अठारह, इसमें कितना हो जाएगा सात बट्टे बारह। बस इसी को आपको सॉल्व करना है और आपका आंसर आ जाएगा। देखिए पंद्रह से काट लीजिएगा, कट जाएगा ये, तो पंद्रह एकम पंद्रह आठ एक सौ बीस, ये कट जाएगा। बारह से कैसे काटेंगे आप लोग इसको, देखिए चार से काटे चार दूनी आठ, चार तिया बारह, ठीक है, तीन छक्के अट्ठारह, ठीक, नीचे में वैसे ही कट जाएगा, ये हो जाएगा आपका अट्ठारह और ये आपका हो जाएगा दो, ये हो जाएगा इकतीस बटे अड़तीस आ जाएगा। ठीक, क्वेश्चन नंबर अठारह को देखेंगे। क्रमशः दो, दो, सॉरी, तीन सौ बीस मीटर और चार सौ पचास मीटर की लंबाई वाली दो ट्रेन है, पी और क्यू, समांतर पटरी पे क्या है चल रही है। ठीक है, एक का स्पीड दिया है 108 किलोमीटर पर आवर और एक का स्पीड दिया है 144 किलोमीटर पर आवर की चाल से एक ही दिशा में, दोनों एक ही दिशा में चल रही है। तो दूसरे ट्रेन जो है एक दूसरे को पार करने में कितना समय लगाएगा वही निकालना है। तो क्या हो जाएगा, दोनों के ट्रेन के दोनों का जो लंबाई का जोड़ लेंगे वही टोटल डिस्टेंस हो जाएगा हमारा, कितना हो जाएगा 860 मीटर में है ये तो मीटर में लिख लेंगे। अगर सेम ही दिशा में जा रही है तो क्या होगा, इक्विवेलेंट स्पीड क्या होगा दोनों के बीच का डिफरेंस, मतलब 36 किलोमीटर पर आवर, इसको मीटर पर सेकंड में आप इसको कन्वर्ट कर लेंगे। तो कितना अठारह दूनी छत्तीस यानी दस यानी कि छियासी सेकंड में क्या होगा एक दूसरे को ये पार कर लेंगे, मतलब छियासी सेकंड इसका करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर उन्नीस को देखेंगे, समय और कार्य से है। पच्चीस पुरुष किसी कार्य को पच्चीस दिन में पूरा करते हैं, मतलब टोटल काम कितना हो जाएगा दस इंटू पच्चीस, सॉरी ये दस पुरुष है, दस पुरुष किसी कार्य को पच्चीस दिन में पूरा करता है और कहा गया है बारह दिन काम करने के बाद, मतलब बारह दिन क्या है, दस पुरुष काम करता है, उसके बाद क्या है कि तीन और पुरुष काम, तीन, अच्छा, बारह दिन तक कार्य करने के बाद तीन और पुरुष को इस कार्य में पूरा करने के लिए लगाया जाता है। मतलब पुरुष पहले कितना था दस, अब हो जाएगा तेरह, तो बचे हुए काम को कितने दिन में पूरा करेगा, मान लेते हैं एक्स दिन में पूरा करेगा। सेम सवाल इससे पहले भी हम करवा, यह मतलब इस शिफ्ट में आया था। सेम सवाल है, देखिए दो सौ पचास माइनस एक सौ बीस कीजिए, दो सौ पचास में से आप दो सौ पचास में से आप एक सौ बीस को माइनस कर लीजिए, उसको तेरह से डिवाइड कीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। देखिए दो सौ पच्चीस में से एक सौ बीस माइनस कितना हो जाता है, एक सौ तीस बटे तेरह, मतलब दस, दस दिन में बचे हुए काम को कंप्लीट कर लिया जाएगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन को देखते हैं। अब देखिए यदि पांच वर्ष का साधारण ब्याज मूलधन के पच्चीस प्रतिशत के बराबर है, ठीक है, देखिए पांच वर्ष का साधारण ब्याज मूलधन के पच्चीस प्रतिशत के बराबर है, तो कितने वर्ष वर्षों बाद ब्याज मूलधन के बराबर हो जाएगा। देखिए अगर मान लेते हैं मूलधन पी रुपया है, पांच वर्ष और रेट ऑफ इंटरेस्ट मान लेते हैं आर है, इसको हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आ जाएगा आपका इंटरेस्ट आ जाएगा। इंटरेस्ट क्या है, पहले मतलब पी का पच्चीस प्रतिशत है, मतलब एक बट्टे चार, ऐसे ही बोल सकते हैं, एक बट्टे पी का वन बाय फोर है। ठीक है, तो यहाँ से आपका रेट ऑफ इंटरेस्ट आ जाएगा कितना, तो ये हो जाएगा आपका पच्चीस, मतलब रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना आ जाएगा पांच। क्या पूछा गया है, कितने वर्षों बाद जो कि मूलधन जो है, ये मूलधन मतलब ये ब्याज के बराबर हो जाएगा, मतलब P into rate of interest आपका पांच दिया है, टी रहेगा इंटू हंड्रेड, ये कब पी के बराबर होगा, यहीं पे टी का वैल्यू आपको निकालना है, पी से पी कैंसिल हो जाएगा, टी की वैल्यू कितना आ जाएगा बीस, मतलब टी का वैल्यू आपका बीस आपका आ जाएगा, करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू को देखेंगे। ए एक काम को बीस दिन में पूरा कर सकता है, बी उसी काम को, देखिए ए एक काम को बीस दिन में पूरा करता है, बी सेम काम को पंद्रह दिन में पूरा करता है। ठीक है, बी ने तो देखिए टोटल काम हमारा कितना आ जाएगा, दोनों के बीच का एलसीएम कितना आ जाएगा सिक्सटी, सिक्सटी। ए की कार्य करने की क्षमता कितना आ जाएगा तीन, बी की क्षमता कितनी हो जाएगी चार। ठीक है, बी ने क्या है नौ दिन तक काम किया, बी नौ दिन तक काम किएगा तो बी का हो जाएगा एफिशिएंसी चार है, नौ छत्तीस हो जाएगा। उसके बाद क्या फिर काम को छोड़ देता है, तो बचे हुए काम को ए जो है अकेले कितने दिन में बचे करेगा, नौ दिन में कितना काम खत्म होगा, छत्तीस यूनिट काम खत्म हो जाएगा, छत्तीस माइनस हो जाएगा, तो बचा काम कितना चौबीस यूनिट, चौबीस यूनिट काम को ए को करने में कितना समय लगेगा, तो ए की कार्य करने की क्षमता कितनी है तीन, मतलब तीन बट चौबीस बट्टे तीन दिन में इस काम को खत्म कर देगा, मतलब आठ दिन में इस काम को खत्म कर दिया जाएगा ए के द्वारा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री को देखेंगे। अब है पंद्रह सेंटीमीटर और तेरह सेंटीमीटर त्रिज्या वाले दो संकेंद्रित वृत्त दिए गए हैं, बड़े वृत्त की जीवा की लंबाई ज्ञात करना है जो छोटे वृत्त को स्पर्श करती है। देखिए एक वृत्त ये है, एक वृत्त ये है, ठीक है, तो बड़े वृत्त की जीवा निकालना है जो कि छोटे वृत्त को स्पर्श करती हुई जा रही है। मान लेते हैं ये ए और ये एक बी है। ठीक है, एक का जो है रेडियस दिया छोटे वृत्त का तेरह, बड़े वाले को दिया हुआ है पंद्रह। अगर ये मान लेते हैं सी पे काटता तो ए और सी की लंबाई निकाल सकते हैं। ए सी की लंबाई क्या, देखिए राइट एंगल ट्रायंगल बनता है ये, तो राइट एंगल ट्रायंगल बनेगा तो आप क्या लिखेंगे, ये पंद्रह है और एक तेरह है, रूट अंडर कितना होगा पंद्रह का स्क्वायर, रूट अंडर पंद्रह का स्क्वायर माइनस तेरह का स्क्वायर, तो क्या हो जाएगा आपका अट्ठाईस इंटू दो यही होगा, मतलब कितना हो जाएगा छप्पन, रूट अंडर कितना हो जाएगा छप्पन। ये क्या हो जाएगा एसी का ए बी निकालने करें क्या करना पड़ेगा, इसको दो से मल्टीप्लाई, मतलब टू इंटू रूट अंडर छप्पन, तो रूट अंडर छप्पन कैसे लिखेंगे हम, टू तो बाहर है ही ऑलरेडी, इसको हम चार का क्या कर लेंगे हम बाहर कर लेंगे, चार बाहर आएगा तो रूट से बाहर आ जाएगा टू, इतने इसमें कितना हो जाएगा चौदह बचेगा, और चार रूट अंडर चौदह, ऑप्शन नंबर चार आपका सही आंसर होगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर चौबीस को देखेंगे, कॉट ए का वैल्यू दिया हुआ है इतना, sine A plus cos A into cos A का मान निकालना है। देखिए साइन ए थोड़ा सा इसको सिंप्लीफाई कीजिए, into cos A, cos A के क्या लिखेंगे हम, साइन ए, नीचे हम डिवाइड करेंगे तो साइन ए ये हो जाएगा, आपको यहाँ पर ये हो जाएगा साइन ए। देखिए sine A into sine into one हो जाएगा, ये cos A into sine A मतलब कॉट ए का वैल्यू आ जाएगा। कॉट ए का वैल्यू आपको पता है बारह बटे पाँच, वन प्लस बारह बटे पाँच कितना हो जाएगा सत्रह बटे पाँच। ठीक, लास्ट सवाल हमारा है कि एक कंपनी द्वारा एक पार्क में, एक पार्क में दस मीटर ऊंचाई और अड़तालीस मीटर के आधार व्यास का एक शंक्वाकार तंबू लगाया। देखिए एक शंक्वाकार तंबू लगाया जिसका क्या है ऊंचाई है आप इसका दिया है, पार्क का ऊंचाई दस मीटर है। ठीक, आधार का व्यास जो दिया हुआ है वह है अड़तालीस मीटर, मतलब त्रिज्या कितना हो जाएगा इसका चौबीस मीटर। तो कहा गया है वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल निकालना है, शंकु का वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल कितना होता है पाई आर एल, मतलब आर एल क्या है तिरछी ऊंचाई है। तिरछी ऊंचाई कैसे निकलेगा इसको आप निकालना, मतलब ये कर्ण बन जाता है, ये राइट एंगल ट्रायंगल है। तो कितना होगा चौबीस का स्क्वायर प्लस दस का स्क्वायर, मतलब कितना हो जाएगा एल का वैल्यू आप कितना हो जाएगा छब्बीस, मतलब चौबीस और दस और ये छब्बीस, तीनों ट्रिपलेट बनता है, तो मतलब तिरछी ऊंचाई कितना जाएगा छब्बीस। अब इसको वैल्यू आप पुट कर लीजिए, मतलब पाई का वैल्यू पुट करना नहीं है, पाई इंटू रेडियस आपको दिया हुआ है कितना चौबीस और छब्बीस, चौबीस इंटू छब्बीस आप कर लीजिए, आपका आंसर ऑप्शन नंबर टू आपका करेक्ट होगा। पच्चीस के पच्चीस क्वेश्चन आपका सवाल खत्म हुआ। इस तरह से आपको ये शिफ्ट आपको कंप्लीट हुआ। आगे वाले शिफ्ट बहुत जल्द ही इस वीडियो चैनल पर अपलोड किया जाएगा। तब तक के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। वीडियो देखने के लिए।